जय हिंद विद्यार्थियों, क्या हाल चाल, सब बढ़िया। चलते हैं आज की बेहतरीन सी क्लास की ओर, क्योंकि आज की क्लास सच में जानदार शानदार होने की कार्य करेगी और आज हम शैव धर्म को कहीं ना कहीं समाप्त करने करेंगे और फिर हम कल बात करेंगे वैष्णव धर्म के बारे में। और आज हम विशेष रूप से बात करने वाले हैं कापालिक, लिंगायत तथा कालामुख धर्म, जो बता दें शैव धर्म के अंतर्गत आते हैं। सभी धर्मों को विशेष रूप से बताने का कार्य करूंगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए तथा आपके जीवन के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य करता है। ध्यान रखिएगा, जो बच्चे सोचते हैं 2023 के अंतिम अंतिम एक बेहतरीन सी जॉब आपके हाथ में होगी, तो ध्यान रखिएगा, जुड़ जाइए future academy XYZ से, क्योंकि यहाँ पर सारे फाउंडेशन बैच आपको फ्री में दिए जा रहे हैं, आपसे एक भी रुपए नहीं लिया जा रहा है। तो ध्यान रखिएगा, चलते हैं बेहतरीन से टॉपिक की ओर, क्योंकि आज का टॉपिक सच में जानदार शानदार होने का कार्य करेगा। कल मैं बता चुका हूं आपको पशुपतियों के, पशुपति जो बताया था ना, वो सभी धर्म के बारे में, पशुपति धर्म को बता दिया था। आज हम बताना था कापालिक के बारे में। तो कापालिक के बारे में बताऊं मैं तो ये समझिएगा, ये नर खोपड़ी में भोजन तथा जल को ग्रहण करते हैं और ये मंदिरा पान करते हैं। आपको बता दें, उदाहरण के तौर पर आपने देखा होगा जब हरिद्वार का महाकुंभ मेला लगता है ना, तो नागा साधु, नागा साधु आते हैं, तो वही ये हैं। कौन है ये? वही है, इनको कापालिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं ये? कापालिक, कापालिक सम, मतलब समझते हो, एक शाखा होती है, समझ लीजिए एक पेड़ है, यानी शिव भगवान है एक पेड़, तो इससे विशेष प्रकार की शाखाएं बटी हैं। तो इन शाखाओं की बात ये इस रूप में मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, कुछ इस रूप से है मेरे हिसाब से, कुछ इस रूप से है, जिससे कि, और मैं इसलिए भी आपको बता रहा हूँ कि थोड़ा सा आपके लिए सरल हो जाए, सिंपल हो जाए सारी चीज़ें, कन्फ्यूजन ना हो। है तो अगर हम कापालिकों के बारे में बात करें तो ये नर खोपड़ी में भोजन तथा जल को ग्रहण करते हैं तथा ये मंदिरा पान करते हैं। क्या करते हैं भैया जी? ये मदिरा पान करते हैं। अब तो कहेंगे भैया जो जो दारू पीने वाले हैं बड़े खुश हो रहे होंगे कि भैया अब तो हम यहीं पे जाएंगे क्या, अब तो हम नागा साधु ही बनेंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, अस्थियों की भस्म को पूरे शरीर में लगाते हैं। कौन लगाते हैं? कापालिक जो होते हैं वह अस्थियों की जो भस्म होती है, अस्थियाँ मतलब समझते हैं, अस्थियाँ मतलब हड्डियाँ, हड्डियों की भस्म जो होती है, आपने देखा होगा आ, क्या बोलते हैं, मरघटे पर मुर्दे जलते हैं ना, जलने के बाद जो राख बचती है उस राख को पूरे शरीर पर लगाने का काम करते हैं, इनको कापालिक कहा जाता है। इसके बाद वहां पर समझिएगा, कापालिक संप्रदाय के इष्ट देवता भैरव हैं। कौन? भैरव को माना जाता है। इनके अगर इष्ट देवता की बात करें तो भैरव।
काल भैरव, ठीक है ना। तो ये भी क्या है, शिव जी के एक रूप का नाम है जिनको हम काल भैरव या भैरव के नाम से जानते हैं। और कापालिक संप्रदाय के इष्ट देव को अगर माने तो भैरव है। कौन है भैया जी? भैरव को मानते हैं। और प्रमुख रूप से मैंने एग्जाम्पल में भी यहाँ पर लिखा है, नागा साधु कापालिक होते हैं। क्या होते हैं भैया जी? नागा साधु जो होते हैं वो कापालिक होते हैं। और आपको अब बड़ी आसानी से समझ में आ गया होगा कि हरिद्वार में जो महाकुंभ लगता है, आपको बता दें महाकुंभ प्रयागराज की बात करूं, महाकुंभ की बात करूं, तो भैया अगर हम विशेष रूप से बात करें तो ये आपको बता दें नागा साधु वहां पर आपको देखने को मिलते हैं। इसके बाद बात करेंगे लिंगायत। शिव शैव धर्म की इस शाखा को, विशेष शाखाएं हैं क्या, शिव धर्म की इस शाखा का विकास कर्नाटक में सर्वाधिक मिलता है। मैंने अभी बताया नहीं, शिव जी एक क्या है, शिव जी अनंत रूप है। इसके अलावा प्रमुख रूप से शाखाएं बटी हुई हैं। क्या है, शाखाएं बटी हुई हैं। तो यही शाखाएं हैं जो आपको विभिन्न रूप से मैं आज अब पढ़ाने का कार्य कर रहा हूँ। एक दो पढ़ा, कल भी पढ़ा चुका हूँ, पिछली वीडियो में भी पढ़ा चुका हूँ। तो लिंगायत की अगर बात करें तो शिव धर्म शाखा का सर्वाधिक विकास कहाँ पर देखने को मिलता है? कि सर कर्नाटक में सर्वाधिक यानी सबसे अधिक विकास यहाँ पर देखने को मिलता है। यहाँ पर देखेंगे इसका प्रारंभिक अलम्ब प्रभु तथा उनके शिष्य बाशव ने किया। ठीक है, इसके बाद अगले पॉइंट की अगर हम बात करें, इसमें शिव की उपासना, उपासना की, उपासना की जाती है, की, की जाती है। इसमें किसकी कहना सर, इसमें शिव जी की उपासना की जाती है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए ये शिवलिंग की पूजा करते हैं। भैया जी बिल्कुल, ये कौन है? ये शिवलिंग की पूजा करते हैं। और किंतु, किंतु सबको जलते नहीं, कौन, किंतु यह सबको जलाते नहीं है। शव यानी मृत जो शरीर होता है ना, उसको यह जलाते नहीं है बल्कि दफनाते हैं। क्या है, बल्कि ये दफनाया क्या करते थे। जो शिवालय शिवलिंग शाखा से जुड़े थे, शिवाल शिव लिंगायत, शिवालिक नहीं, सॉरी भैया जी ध्यान रखिएगा, लिंगायत शाखा से जुड़े थे, वो किस पर, कहना सर शिवलिंग की पूजा करते थे और वह शिव को जलाया नहीं करते थे बल्कि उसको दफनाने का कार्य किया करते थे और विशेष रूप से शिव जी की उपासना किया करते थे। यहाँ पर बात करें लिंगायत यत संप्रदाय दक्षिण भारत में बहुत लोकप्रिय था। कौन था? दक्षिण भारत की अगर बात करें तो यह सबसे अधिक दक्षिण भारत में लोकप्रिय हुआ करता था। यहाँ पर देखो लिंगायत यत संप्रदाय को जंगम वीर शिव वीर शिव वीर शिव कह सकते हैं आप क्या? वीर शिव संप्रदाय संप्रदाय भी कहते हैं, संप्रदाय भी कहा जाता है। ये दो बार लिख गया, ठीक है, भी संप्रदाय भी कहा जाता है। अगर हम काला मुख की बात करें विशेष रूप से तो इसको समझिएगा, शिव महापुराण में काला मुख संप्रदाय के मतावलंबियों मतावलंबियों को महाव्रतधार कहकर पुकारा गया है। महाव्रत लोग अपने शरीर पर चिता की भस्म लपेट कर रहा करते थे। देखो अब तो सारी चीजें क्लियर हो गई ना। काला मुख की अगर हम विशेष रूप से बात करें, क्या भैया जी कहना सर, काला काला मुख की अगर हम विशेष रूप से बात करें तो यहाँ पर समझिए, शिव महापुराण में काला मुख संप्रदाय के मतावलंबियों बलभियों को महाव्रतधर कहकर पुकारा गया है। महाव्रत जो लोग होते हैं, महाव्रत जो करते हैं, उन लोगों को अपने शरीर पर चिता की भस्म को लपेट कर रहना पड़ता है। ठीक है, एक बार रिवीजन कर लेते हैं और कल हम वैष्णव धर्म पर विशेष रूप से बात करेंगे और कहीं ना कहीं वैष्णव धर्म कहीं ना कहीं विशेष है और एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखेंगे कपालिक, ये नर खोपड़ी में भोजन तथा जल ग्रहण करते हैं, ये मंदिरा पान करते रहते हैं, अस्थि अस्थि के भस्म को पूरे शरीर में लपेटे रहते हैं। कापालिक संप्रदाय को इसके इष्ट देवता भैरव माने जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर बात करें तो नागा साधु कपालिक होते हैं। अगर लिंगायत की बात करें तो यह शैव धर्म की शाखा का विकास कर्नाटक में, इस शैव धर्म की शाखा का विकास सर्वाधिक कर्नाटक में हुआ। इसका प्रारंभिक अल्लभ प्रभु तथा उनके शिष्य वाशव ने किया। इसमें शिव की उपासना की जाती है। ये शिव, शिवलिंग की पूजा करते हैं, किंतु ये सबको जलाते नहीं थे। शव शव यानी मृत शरीर को ये जलाते नहीं थे, बल्कि बल्कि क्या दफनाते थे। क्या करते थे? जलाते नहीं थे, बल्कि दफनाने का कार्य करते थे। और इनका जो बात करें तो दक्षिण भारत में सबसे लोकप्रिय रहा यह शाखा, लोकप्रिय, सबसे लोकप्रिय शाखा रही है। और इसकी बात करें लिंगायत संप्रदाय को जंग जनगम या बिरशिम संप्रदाय भी कहा जाता है। कालामुख की बात करते हैं, महापुराण महापुराण का कालामुख संप्रदाय के मतावलंबियाँ की महाव्रत कहकर पुकारा जाता था। इसमें अगर कोई इस व्रत को रखता है तो इन्हें भस्म को लपेटे हुए रखना था। बताइए आज की क्लास कैसी लगी? जानदार शानदार थी ना? तो ध्यान रखिएगा, अगर आप सोचते हैं 2023 के अंतिम अंतिम तो एक बेहतरीन से जॉब आपके हाथ में हो तो मैं कह रहा हूँ भैया जी जुड़ जाइए future academy X Y Z से, क्योंकि यहाँ पर सब बैच आपको फ्री दी जा रही है, आपको एक भी रुपये नहीं लिया जा रहा है। बस गुरु दक्षिणा के तौर पर आपसे एकमात्र लाइक शेयर और सब्सक्राइब की हम लोग आशा करते हैं, और उसका भी भैया जी कोई पैसा नहीं लगता है। ध्यान रखिएगा, बेहतरीन टीचर की टीम के लिए आप लोगों को चैनल को सपोर्ट करना पड़ेगा, तभी मैं बता दूं ये एक चैनल है किसका? आप लोगों का चैनल है। क्या है भैया जी? ये आप लोगों का चैनल है और आप लोगों को फुल सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है ना? तो ध्यान रखिएगा, जो विद्यार्थी नए हैं वो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और शेयर करके आएंगे अपने यार दोस्तों और चाहने वालों के साथ, क्योंकि आज की जो वीडियो थी कहीं ना कहीं बेहतरीन गजब और लाजवाब होने का कार्य कर रही थी। इन्हीं चंद शब्दों के साथ विदा लेना चाहूँगा। जीवन में आनंदित रहिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग और डेली रिवीजन तथा वीकली रिवीजन और विशेष करके फोकस करिएगा, ठीक है ना? इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा महत्वपूर्ण तरीके से। जल्दी से भैया इसका स्क्रीनशॉट कैप्चर करो, जो विद्यार्थी है ना, जल्दी से देखो स्क्रीनशॉट किस लिए कि आप नोट्स वगैरह बना पाए, है ना। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो भैया, मजा आ जाए एक बार। क्लास तो जानदार शानदार थी ना। जल्दी से स्क्रीनशॉट भैया।